तो अस्सलाम वालेकुम guys, it's me not Charlie लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए एक ब्रांड न्यू वीडियो। तो भाई आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल रहने वाले, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाले है, क्योंकि आप में से काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट करके बोला था कि Charlie भाई न्यू जो अचीवमेंट्स आए हैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाओ। तो भाई उसमें से एक अचीवमेंट थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन मैं आपको समझा दूंगा कि आपने उसको करना कैसे है कैसे नहीं। उस अचीवमेंट का नाम है ड्रैगन बॉल ट्रायल, तो उसके बारे में बात होगी। बाकी जितने भी न्यू अचीवमेंट्स है उसके बारे में बात करेंगे, जैसे कि सुपर वॉरियर है, डक फ्लेट है, और एक हमारे पास भाई डब्ल्यू और डब्ल्यू के बारे में भी है, मतलब वर्ल्ड ऑफ वंडर का अचीवमेंट भी है, तो उसके ऊपर भी इस वीडियो के अंदर बात होगी। ओवरऑल वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली, आपने वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना है ताकि आपको हर एक चीज समझ में आ जाए। बिना टाइम वेस्ट के वीडियो करते स्टार्ट। अगर आप इस चैनल पे नए हो, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पे कर लो ताकि आने वाली हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं विश कम ट्रू अचीवमेंट के बारे में, जिसके अंदर लगभग भाई आपको तकरीबन तकरीबन नहीं भी होगा ना तो 65 Achievement Points देखने को मिलने वाले हैं। तो भाई आपने करना इसमें क्या है, फर्स्ट नंबर पे भाई आपने इसके अंदर की को यूज़ करना है। भाई अगर आपने एक दफ़ा जो है ना हमारा न्यू मोड खेला है ना, तो आपके तो भाई ये तीनों लेयर एवी में कंप्लीट हो गए होंगे। एक में आपने की को यूज़ करना था, सेकंड पे भाई आपने कामेहामेहा को यूज़ करना था, और थर्ड में भाई आपने सोमोन शिनरोन को जो है ना यूज़ करना था, मतलब उसको एक बार बुलाना था। तो अगर आपने ये नहीं किया तो स्क्रीन के ऊपर आपको देखने को मिल रहा होगा कि भाई इसको कैसे कंप्लीट करना है कैसे नहीं। वैसे जितना मुझे लगता है आपने भाई अभी तक इन तीनों को कंप्लीट कर लिया होगा। अगर आपने इसमें से कंप्लीट कुछ नहीं किया तो वो होगा भाई इसका फोर्थ पार्ट, जिसके अंदर है complete the dragon trial one time, जिसके बारे में काफ़ी लोग को अभी तक पता नहीं है, और इसके अंदर एक टाइटल भी मिल रहा है। टाइटल का नाम है लेजेंडरी टीम। तो भाई जैसे इसका नाम है वैसा इसका काम भी है। आप लोगों ने भाई अपने टीम के साथ खेलना होगा। सुनने में आ रहा है कि इसके अंदर आपने लगभग सात चिकन डिनर निकालने हैं इन अरो, और उसके बाद आठवें गेम के अंदर जब आप लोग उतरोगे तो आपको भाई एक जगह मिलेगी जहां पे जाके भाई आप लोग पूरी लॉबी को चैलेंज कर पाओगे। आप लोग एक मिनी गेम खेलोगे तो आपको कुछ ड्रैगन बॉल्स देखने को मिलेंगे, जिसको आप लोगों ने कंप्लीट करना है, उनको आपने कलेक्ट करना है। जैसे ही आप लोग उसको कलेक्ट करोगे तो पूरे मैप के अंदर जितने भी बंदे होंगे आपकी लोकेशन उनको मैप के ऊपर देखने को मिल जाएगी, एक रेड डॉट उनको देखने को मिल रहा होगा। तो आपके ऊपर वो लोग भाई पुश करेंगे, जितने भी मैप में लोग होंगे अगर वो समझते इस चीज़ को वो आपके ऊपर पुश करेंगे। आपने भाई उनको डिफीट करना है, आपने उनको मारना है। और अगर आप लोग उस गेम के अंदर भी चिकन डिनर निकालते हो तो जब रिजल्ट आता है, जब हमारे चारों के चारों टीममेट खड़े होते हैं गेम के एंड में, तो वहां पे भाई ये लोग करेंगे ड्रैगन बॉल ट्रायल, एक एनिमेशन सा करेंगे, जिसकी मदद से आपका ये अचीवमेंट भी कंप्लीट हो जाएगा और आपको फ्री में एक टाइटल मिल जाएगा जिसका नाम है लेजेंडरी टीम, और इसी के साथ साथ आपको 30 Achievement Points भी मिल जाएंगे और इसी के साथ साथ आपका ये अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा जिसका नाम है विश कम ट्रू। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सुपर वॉरियर अचीवमेंट के बारे में, जिसके अंदर भाई आप लोगों ने कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है, लेकिन भाई ये आपके पास कल आएगा तो आप लोग इसको कल कंप्लीट कर लेना। मैं वीडियो में अभी आपको एक्सप्लेन करके बता देता हूं। तो देखो भाई कल हमारे पास जो अपडेट आने वाला है उसके अंदर हमारे पास जो है ना ड्रैगन बॉल जी के कैरेक्टर्स होंगे, जिसमें पहले नंबर पे हमारे पास है सन गोकू। उससे आप लोगों ने भाई तीन बंदों को एलिमिनेट करना है, जो कि बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है। एक गेम के अंदर भी आप लोग कर सकते हो, नहीं तो एक दो गेम के अंदर तो हो ही जाएगा। इसी के साथ साथ भाई सेकंड नंबर पे हमारे पास आता है वेजिटा। तो भाई उसके ऊपर भी आप लोगों ने तीन बंदों को एलिमिनेट करना है, तीन बंदों को किल करना है, आपका भाई ये वाला लेयर भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद भाई थर्ड नंबर पे हमारे पास आता है सन गोहान, जिसके अंदर भी आप लोगों ने भाई तीन बंदों को एलिमिनेट करना है। ये सब भाई आप लोग एक एक गेम के अंदर इजीली कंप्लीट कर सकते हो। टोटल आपको पांच गेम इसके लिए खेलने होंगे। इसके बाद भाई हमारे पास फोर्थ नंबर पे आता है फ्रीजा। फ्रीजा से भी भाई आप लोग कर सकते हो तीन बंदों को एलिमिनेट और आपका ये वाला लेयर भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद एंड में हमारे पास आता है पिकोलो। पिकोलो से भी भाई आपने सेम यही करना है, तीन बंदों को एलिमिनेट करना है और आपका भाई ये पूरा का पूरा अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा, जिसकी मदद से आपको 30 Achievement Points मिल जाएंगे और दो भाई आपको यहाँ से क्लासिक रेट के कूपन मिल जाएंगे। इसके बाद हमारे पास आता है डक फ्लैट अचीवमेंट, जो कि बहुत ईजी है, बहुत ही सिंपल है। आप लोगों ने करना है इसके अंदर ये है कि भाई आप लोगों ने इसके अंदर रैंक मोड खेलना होगा। रैंक मोड के अंदर आप लोगों ने भाई डक को ढूंढना होगा। अगर आप पहले से मेरे चैनल पे हो तो आपको पता होगा कि डक आपको कहां से मिलने वाली है। अगर आपको पता नहीं है तो स्क्रीन के ऊपर आपको देखने को मिल रहा होगा कि डक भाई आपको कहां पे मिलेगी। तो इसके अंदर भाई एक ट्विस्ट है, तो भाई आपने इसके अंदर डक्स को जो है ना मतलब एक दूसरे के पीछे लगाना है, एक दूसरे के साथ अटैच करना है। टोटल अगर आप लोग छह डक को एक दूसरे के साथ अटैच करते हो तो आपका ये वाला अचीवमेंट भी कंप्लीट हो जाएगा, जिसकी मदद से आपको 20 Achievement Points मिल जाएंगे और 6 आपको वही क्लासिक क्रेट के कूपन मिल जाएंगे। तो ये अचीवमेंट भी काफ़ी सिंपल है, काफ़ी ईजी है। उम्मीद करूंगा आपको इसकी समझ आ गई होगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं हमारे वाव मोड के अचीवमेंट के बारे में, जिसका नाम है वंडरलैंड आर्किटेक्ट। तो भाई इसके अंदर आप लोगों ने पहले तो जो है ना वाव मोड के अंदर कोई मैप बनाया हुआ हो और उस मैप पे भाई काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिला हो, वो मैप काफ़ी लोगों ने खेला हुआ हो, काफ़ी लोगों ने उसको लाइक किया हो, काफ़ी लोगों ने उसके ऊपर सपोर्ट दिखाई हो। जिसे भाई मैंने जो है ना वाव मोड के अंदर एक मैप बनाया था, अगर आपको पता होगा मैंने भाई मिनी पाकिस्तान के नाम से एक मैप बनाया था, जो कि यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर चेकआउट कर सकते हो। तो भाई इसके ऊपर काफ़ी अच्छा सपोर्ट मुझे देखने को मिला था और तकरीबन भाई एक लाख से ज़्यादा लोगों ने इसको खेला था तैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने भाई इसको लाइक किया था और काफ़ी अच्छा सपोर्ट इसके ऊपर देखने को मिला था मुझे। तो गाइज आपने पहले आना है वाव मोड के ऊपर, उसके बाद आपने कोई मैप अगर बनाया तो यहाँ पे क्रिएशंस के ऊपर क्लिक कर लेना है, देन आपने पब्लिश पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे भाई आपका नाम दिख रहा होगा, आपका प्रोफाइल दिख रहा होगा, उसके नीचे भाई आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपने उसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेना है। यहाँ पे भाई सब कुछ आपको दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। यहाँ पे लेवल्स भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। अगर आपका जीरो लेवल है, आपने अभी तक भाई कोई मैप नहीं बनाया, तो पहले तो आपको भाई इसके लिए अप्लाई करना होगा। आपको जब अप्रूवल मिलेगा देन आपने कोई मैप बनाना होगा। उसके बाद भाई आप लोग को उसको प्रमोट करना होगा अपने Tiktok के ऊपर या कहीं और जगहों पे, मतलब लोग उसके अंदर आने चाहिए, लोग उसको पसंद करें, लोग उसके अंदर खेले। देन आप लोग भाई इस अचीवमेंट को शुरुआत कर सकते हो, देन आप लोग इसके अंदर लेवल बढ़ा सकते हो। तो लेवल वन भाई इसका यहाँ पे आप लोग देख सकते हो राइजिंग बिल्डर है। उसके बाद भाई यहाँ पे सेकंड लेवल भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो जो कि मेरा कंप्लीट है। थर्ड लेवल भी मेरा कंप्लीट है, फोर्थ लेवल भी भाई मेरा कंप्लीट है। और फोर्थ लेवल के अंदर मेरी जो ई एक्स पी है वो है दो लाख सत्ताईस हज़ार के आसपास। और अगर आपको भाई यहाँ पे फिफ्थ लेवल कंप्लीट करना है तो भाई आपको इसके अंदर करने होंगे पाँच लाख। पाँच लाख एक्सपी अगर आपके पास आता है तो आपका फिफ्थ लेवल भी कंप्लीट हो जाएगा, जिसकी मदद से आपको भाई एक प्यारा सा नेम टैग मिल जाएगा। तो भाई एक्सपी कहाँ से आएगा, वही बात है भाई, लोग इसको खेलना चाहिए, लोग इसको पसंद करना चाहिए। बाकी इसके अंदर इतना कुछ नहीं है, सिंपल सा सीन है। लेकिन मुश्किल इसके अंदर यह है कि भाई आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई करना है, आपने इसके अंदर कोई ऐसा मैप बनाना है जिसको भाई लोग देखकर पसंद करें, लोग इसको अंदर जो है ना खेलना शुरू करें। मैं आपको भाई यहाँ पे नेम टैग भी दिखा देता हूँ, इसका फ्रेम भी आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो और यहाँ पे इसका नेम टैग भी दिखाया हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि ये नेम टैग कैसा है। तो यहाँ पे नेम टैग आप लोग चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी भाई खूबसूरत किस्म का है, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मैं इसके लिए ट्राई भी करूँगा कि मुझे ये नेम टैग मिल जाए। बाकी उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। भाई अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है, आपको वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर से कर लें ताकि वो भी अचीवमेंट कंप्लीट करें, उनको अचीवमेंट पॉइंट मिले और जिसका यूनिक डेस्टिनी अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ उनका यूनिक डेस्टिनी कंप्लीट हो जाए। और जाते जाते भाई Telegram पे फॉलो ज़रूर से कर लेना, वहाँ पे मैं भाई ऑडियंस के साथ काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हूँ, वहाँ पे जो भी वीडियो मैं डालता हूँ उसके पहले मैं वहाँ पे बता देता हूँ। तो भाई Telegram का लिंक आपको description के अंदर से देखने को मिल जाएगा। मिलेंगे आप लोगों से आने वाली एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को दीजिए इजाज़त, दुआओं में याद रखिए, अल्लाह हाफिज़।